हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का GS crux में। आज के इस वीडियो में जो है हम Lokpal और Lokayukta के बारे में जो है समझेंगे। तो ग्लोबल सिनेरियो जो है पहले समझते हैं कि मॉडर्न डेमोक्रेटिक स्टेट्स जो है इसमें हम देखते हैं कि ये वेलफेयर ओरिएंटेशन से जो है इनका डेवलपमेंट होता है और गवर्नमेंट जो होती है ये इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है सोशियो इकोनॉमिक डेवलपमेंट के, नेशन के जो है सोशियो इकोनॉमिक डेवलपमेंट में। तो इससे क्या होता है कि हम जो है ब्यूरोक्रेसी के पावर्स को और ज़्यादा एक्सपेंड करते हैं, एक्सपेंशन होता है यहाँ पे, और मल्टीपल पावर जो है हम एडमिनिस्ट्रेटिव प्रोसेस में इन्हें दे देते हैं। इससे क्या होता है कि ये एडमिनिस्ट्रेटिव पावर्स इनके इंक्रीज हो जाते हैं, इनकी डिस्क्रिशन पावर जो है इंजॉय जो है ये ज़्यादा हो जाते हैं जिसको एंजॉय करते हैं। और सिविल सर्वेंट जो है डिफरेंट लेवल पे हम देखते हैं कि ये होते हैं, इनको पावर जब दिया जाता है, ये डिस्क्रिशनरी पावर को जो है इंजॉय करते हैं, तो इसमें ये एब्यूज़ करते हैं अपने पावर का, जिस पर जैसे कि हम देखें तो एक हरासमेंट करते हैं किसी के साथ जो है उत्पीड़न करेंगे, माल प्रैक्टिस करेंगे, माल एडमिनिस्ट्रेशन कुशासन जो है हमने हमें देखने को मिलेगा, करप्शंस करते हुए जो है देखे जाएँगे। तो इस सिचुएशन से जो है फाइट करने के लिए, इस जो है प्रॉब्लम्स को रिड्रेस करने के लिए हमने इस इन ग्रेवेंसेस को जो है रिड्रेस करने के लिए हमने जो है आ, Lokpal और Lokayukta को लेकर आया। अब देखें कि success story of democracy and realisation of socio economic development depends on the extent to which the citizens grievances and redressed. तो यहाँ पे जो है सक्सेस डेमोक्रेसी वो होती है जहाँ पे हम सोशियो इकोनॉमिक डेवलपमेंट के साथ साथ जो है सिटीजन के जो ग्रेवेंसेस हैं उसको जो है रिड्रेस करें। इसीलिए जो है हमने कुछ इंस्टीट्यूशंस बनाए। तो अलग-अलग दुनिया भर में वर्ल्ड में जो है अलग-अलग संस्थाएं बनी, जैसे कहीं पे जो है ओम्बुड्समैन जो है सिस्टम बना, कहीं पे एडमिनिस्ट्रेटिव कोर्ट सिस्टम बना और कहीं पे जो है प्रोक्यूरेटर सिस्टम बना। तो अर्लीस्ट जो डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशन है वर्ल्ड में वो जो है इन प्रॉब्लम को रिड्रेस करने के लिए ये तरीके जो है अपनाए। जैसे स्कैंडिनेवियन जो है इंस्टीट्यूशन यदि हम देखें तो इन्होंने जो है ओम्बुड्समैन को जो है फॉलो किया, ओम्बुड्समैन को जो है फॉलो किया। और इस तरह से जो है डोनाल्ड सी रॉबर्ट जो है कहते हैं international authority, inter, an international authority on ombudsman calls it a unequally appropriate institution for dealing with the average citizens complaint with about unfair administrative action. तो यहाँ पे जो कॉमन सिटीजन्स हैं, उनके जो एवरेज सिटीजन्स हैं, उनकी ग्रेवेंसेस को सुनने के लिए बिल्कुल जो है हायर ऑफिसर के खिलाफ जो है एक्शन लेने हो तो आप जो है इन ओम्बुड्समैन से कांटेक्ट करेंगे और वहाँ अपनी कंप्लेंट दर्ज करेंगे, तो यहाँ जो है आपकी चीज़ों को सुना जाएगा। अब देखें यहाँ पे जो इंस्टीट्यूशंस हैं ओम्बुड्समैन के, वो जो है सबसे पहले क्रिएट किए गए स्वीडन में। तो ओम्बड का मतलब होता है, स्वीडिश टर्म है, इसका मतलब होता है to a person who act as representative और spoke person of another person. यानी कि आप जो है किसी, ये ओम्बुड्समैन जो है ये किसी और के स्पोक पर्सन है भाई, किसी कॉमन पर्सन के। तो इस तरह से जो है हमने ये ओम्बुड्समैन सिस्टम स्वीडन में सबसे पहले लॉन्च किया। तो डोनाल्ड सी रॉबर्ट जो है कहते हैं कि an officer appointed by the legislature to handle complaint against administrative and judicial action. तो ये कहते हैं कि जो एक ऑफिसर होता है जो कि लेजिस्लेटिव एडमिनिस्ट्रेटिव और जुडिशियल एक्शंस जो है उनको जो है उनको जो है हैंडल करता है ये ऑम्बुड्समैन। स्वीडिश ऑम्बुड्समैन जो है ये किस तरह सिटीजन ग्रीवेंसेस को जो है रिड्रेस करता है। जैसे देखें कि कोई पावर का अब्यूज़ कर रहा है, एडमिनिस्ट्रेटिव डिस्क्रिप्शन से अपने जो है मिसयूज कर रहा है और जो है ये ऑफिशियल पावर का यूज करके जो है एडमिनिस्ट्रेशन में जो है एडमिनिस्ट्रेशन में जो है कुछ प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है। कुशासन हमें देखने को मिल रहा है, माल एडमिनिस्ट्रेशन जो है देखने के मिल, मिल रहा है, जिसके कारण जो है इनएफिशिएंसी आ रही है, वो अपने टारगेट जो है वो अचीव नहीं कर रहा है। एडमिनिस्ट्रेटिव करप्शंस जो है देखने को मिल रहा है, जिसमें ये लोग घूस खाते हुए जो है नजर आएंगे, ब्राइबरी जो है ब्राइबरी जो है लेते नजर आएंगे। नेपोटिज्म दिखेगा कि अपने बच्चों को, अपने परिवार को जो है ये लोग आगे बढ़ाते रहेंगे, इनको सपोर्ट करके किसी तरह जो है एम्प्लॉयमेंट जो है दिला देंगे गवर्नमेंट के अंडर में, और ये जो है सिलसिला चलता रहता है। परिवारवाद जो है बिल्कुल सरकारी नौकरी में बिल्कुल डटा हुआ है, जैसे हम आजकल जो है पॉलिटिक्स में देख रहे हैं। Discourtesy, that is misbehaviour of various kinds, for instance use of abusive language. Abusive language जो है आपने जो है किसी का डिसरिस्पेक्ट किया है तो उसमें भी जो है आप ओम्बड्समैन कर सकते हैं यहाँ पे जो है। अब स्वीडिश ओम्बड्समैन जो है अपॉइंट किया जाता है पार्लियामेंट द्वारा, सात ये जो है चार साल के लिए, तो चार साल के लिए जो है स्वीडिश ओम्बड्समैन को अपॉइंट किया जाता है पार्लियामेंट द्वारा। ये रिमूव भी जो है पार्लियामेंट द्वारा ही होते हैं। किस प्रोसेस पे? On the ground of its loss of confidence in him. तो जो कॉन्फिडेंस लॉस होता है तो ये जो है इनको आ, हम देखते हैं कि रिमूव किया जाता है। He submit his annual report to the parliament. ये पार्लियामेंट को एनुअल रिपोर्ट सबमिट करते हैं। पार्लियामेंट्री ओम्बुड्समैन भी इसे कहा जाता है। ये इंडिपेंडेंट होते हैं पार्लियामेंट से और जो है एग्जीक्यूटिव जुडिशरी सबसे जो है तीनों विंग्स से जो है ये अलग होते हैं, इंडिपेंडेंट होते हैं, इनको कोई कंट्रोल नहीं करता है। ओम्बुड्समैन के बारे में और समझे हम तो ये कॉन्स्टिट्यूशनल अथॉरिटी होती है जो कि इंजॉय करते हैं पावर को, जो सुपरवाइज करते हैं लॉज को, रेगुलेशन करते हैं पब्लिक ऑफिशियल्स को, और जो ड्यूटी जो डिस्चार्ज करते हैं उनको भी जो है हम ये देखते रहते हैं। मतलब एग्जीक्यूटिव, लेजिस्लेचर और जो है जुडिशरी तीनों पे नज़र ही रखते हैं। In other words he keeps watch over all public official, सभी पब्लिक ऑफिशियल पे, सिविल पे, जुडिशियल पे, मिलिट्री, सबके जो है फंक्शंस को ये लोग कंट्रोल करते हैं। He has He has no power to reverse or quash a decision and has no direct control over the administration or the court. तो इनका डायरेक्ट कंट्रोल होता नहीं है, ये जो है जो डिसीजन लेते हुए अपने हायर अथॉरिटी को बताते हैं। ओम्बुड्समैन का कॉन्सेप्ट वहाँ पे था। अब वहाँ से हमें अपने यहाँ कितना चीज़, कितनी चीज़ें लेकर आएंगे उसको जो है हमें आगे पढ़ना होगा। तो ओम्बुड्समैन जो है ये कंप्लेंट बेसिस पे काम करता है। वहाँ का जो है ओम्बुड्समैन हम समझ रहे हैं, तो वो कंप्लेंट बेसिस पे जो है कंप्लेंट रिसीव हुई और वहाँ पे जो है सिटीजन के जो भी अनफेयर एडमिनिस्ट्रेटिव एक्शन जो लिए गए हैं उससे, या फिर जो सुओ मोटो भी अपने खुद से भी इनिशिएट कर सकते हैं और जो है किसी की जांच कर सकते हैं। तो इस तरह से जो है ये लोग जजेस तक के लिए जो है ये इंक्वायरी बिठा सकते हैं। He himself inflict any punishment, ये खुद अपने कोई पनिशमेंट नहीं दे सकते हैं, ये सिर्फ और सिर्फ अपने हायर अथॉरिटी को जो है बताएंगे कि ये प्रॉब्लम जो है देखने को आ रही है। कुछ यहाँ पे स्वीडिश इंस्टीट्यूशन में हम देखें कैरेक्टरिस्टिक जो है स्वीडिश इंस्टीट्यूशंस के, तो यहाँ इंडिपेंडेंस जो है इनको हमने बना रखा है, इम्पार्शियल है, इसका ऑब्जेक्टिव इन्वेस्टिगेशन है, जो भी जो है कंप्लेंट आ रही है, सुओमोटो केस को जो है ले सकता है, अनइंटरप्टेड एक्सेस है, सभी फाइल्स एडमिनिस्ट्रेशन की उसमें एक्सेस कर सकते हैं, राइट टू रिपोर्ट का जो है जो है यहाँ पे पार्लियामेंट में इनके पास पावर है, right to report to the parliament as oppose to the executive. इसके बाद जो है widely publicity given to its working in press and other media, तो इसकी काम को जो है ये वाइडली पब्लिश किया जाता है प्रेस में, मीडिया में। डायरेक्ट, सिंपल, इनफॉर्मल और चीप वे है जिसके थ्रू जो है हम इस इन सारे जो माल एडमिनिस्ट्रेशन हो रहा है, जो माल प्रैक्टिस हो रही है, जो करप्शन हमें देखने को मिल रहा है, उसको हैंडल किया जा सकता है। फ्रॉम स्वीडन ये और भी कंट्रीज़ में जो है फैला, तो स्कैंडिनेवियन कंट्रीज़ में जो फैला, जैसे फिनलैंड में जो है 1919 में, डेनमार्क में जो है 1955 में, नॉर्वे में उन्नीस सौ बासठ में, न्यूजीलैंड जो है ये पहला कॉमनवेल्थ कंट्री था, कंट्री था जिसने जो है इस ऑम्बुड्समैन सिस्टम को जो है जो है एडॉप्ट किया था। पार्लियामेंट्री कमिश्नर जो है यहाँ पे बनाए थे 1962 में। यूनाइटेड किंगडम ने भी ऑम्बुड्समैन को जो है इंट्रोड्यूस किया अपने यहाँ, पार्लियामेंट्री कमिश्नर्स जो है इसके एडमिनिस्ट्रेशन के लिए थे 1967 में, और लगभग 40 से ज़्यादा देशों ने जो है इसको एडॉप्ट किया। तो इस इंस्टीट्यूशन को जो है डिफरेंट नॉमेनक्लेचर से जो है जाना जाता है। ओम्बुड्समैन जो है इंडिया में Lokpal या Lokayukta नाम से जाना जाता है। डोनाल्ड सी रॉबर्ट जो है ये कहते हैं institutions of ombudsman is a is a bulwark is a bulwark of democratic government against the tyranny of the officialdom. जो ऑफिशियलडम है भाई, जो ऑफिशियल्स हैं, इनके जो डिस्क्रिशनरी पावर्स हैं, जो ये पावर्स का जो है एंजॉय ना करें, अब्यूज ना करें अपने पावर का, तो उसको जो है रोकता है ओम्बुड्समैन। तो ये जो है आ, ये रॉबर्ट जो है कहते हैं। While Gerald E Cadden describe the ombudsman as institutionalized public conscience, तो यहाँ पे जो है इंस्टीट्यूशनलाइज्ड कर दिया जा रहा है पब्लिक के कॉन्साइंस को, जो पब्लिक को क्या प्रॉब्लम है उसको जो है हम इंस्टीट्यूशन से जोड़ देना है। Another unique institutional device created for the redressal of citizens grievances against administrative authority is the French system of administrative court. तो ये French system of administrative court जो है हमें अलग दिखता है कि ये जो है अलग तरीके से फ्रेंच में जो है इंट्रोड्यूस हुआ था। जैसे हमने शुरू में देख रहे थे कि तीन तरह से जो है इसको लॉन्च किया गया था, तो ओम्बुड्समैन था, ये फ्रेंच सिस्टम ऑफ एडमिनिस्ट्रेटिव दूसरा हम देख रहे हैं जहाँ की फ्रांस में हमें इसकी सक्सेस स्टोरी दिखी, पूरे यूरोप में जो है फैला, बेल्जियम, ग्रीस और जो है और भी कंट्री जो है इसको फॉलो की। सोशलिस्ट कंट्री ने भी इसको अपनाया और प्रोक्योरेटर सिस्टम से जो है इसको जाना गया, और इसको जो है अभी भी रसिया में जो है फंक्शन कर रहा है। यहाँ पे अपॉइंटमेंट जो होता है वो जो है इसका टेन्योर जो है सात साल का होता है। पोजीशन देखें इंडिया में तो इसको जो है लीगल और जो है इंस्टीट्यूशनल फ्रेमवर्क जो है बना दिया गया है। आ, लेकिन जो है इसमें और भी चीज़ें हैं जिससे जो है हम देखते हैं कि इंडिया में और कौन-कौन सी बॉडी है जो कि डील करती है। तो अभी देखेंगे कि Lokpal और Lokayukta कैसे जो है 2013 में इसको जो है लागू किया गया था। लेकिन अभी कुछ पोजीशन देखें कि कौन-कौन सी पोजीशन है जो कि इससे डील करती हैं।
इंडिया में इस तरह की ही पोजीशंस है। जैसे पब्लिक सर्वेंट इंक्वायरी एक्ट 1850 में बनी थी, इंडियन पीनल कोड 1860 में, special police police establishment 1941, police Delhi police establishment act 1946, prevention of corruption act 1988, commission of inquiry act 1952, इस तरह से all India services rules, central services rules, railway services rules, vigilance organisation in ministries department, फिर सेंट्रल ब्यूरो इन्वेस्टिगेशन सीबीआई वगैरह जो बनाई गई। इसके बाद जो है सेंट्रल विजिलेंस कमीशन बनाई गई, फिर स्टेट विजिलेंस कमीशन हुई, एंटी करप्शन ब्यूरो और जो है Lokpal, Lokayukta, डिविजनल विजिलेंस बोर्ड, तो ये अलग अलग बोर्ड जो है बनाए गए थे इन्हीं प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए। तो इसमें Lokpal और Lokayukta भी बाद में आ गया था। अब Lokpal और Lokayukta क्या होगा इसको जो है हम समझते हैं अगले वीडियो में, कैसे जो है इंडिया में इसको जो है हम इंट्रोड्यूस करते हैं। Okay, thank you.